जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज हम बनाएँगे पनीर यखनी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और साथ ही बहुत ही कम समय में बनकर ये तैयार हो जाता है। इसे आप बहुत ही कम तेल मसालों में बना सकते हैं। इसे बनाने में 10 से 15 मिनट लगता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। इसे अगर आप एक बार बनाकर खा लेंगे तो आप इसे हफ़्ते में तीन से चार बार बनाकर खाना पसंद करेंगे। एकदम क्रीमी सा हमारा पनीर यखनी बनकर तैयार होगा। और एकदम से मुँह में घुल जाने वाला ये रेसिपी है। बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम 500 ग्राम पनीर लिए हैं। तो घर का पनीर है, एकदम ताज़ी, फ्रेश और सॉफ्ट सा हमारा पनीर है। तो इसे हम क्यूब में कट कर लिए हैं और हम इसे 100 ग्राम इसमें से निकाल के एक कटोरी में अलग रख लेंगे। तो आप देख सकते हैं हम 100 ग्राम पनीर में से निकाल लिए हैं और साथ में हम 20 से 25 काजू लिए हैं। इसे हम आधे घंटे पहले पानी में भिंगा के रख दिए थे और साथ में हम एक कटोरी ताज़ी फ्रेश दही लिए हैं। तो इन तीनों सामग्री को हमें पीस लेना है एक साथ। तो मिक्सी जार हम लिए हैं, उसमें सबसे पहले हम काजू को डालेंगे। तो काजू हम पानी साथ ही में डालेंगे क्योंकि तीन से चार चम्मच हम पानी डाले थे काजू में। और फिर हम इसमें डाल ले रहे हैं पनीर का क्यूब। तो 100 ग्राम पनीर का क्यूब हम अलग कर लिए थे कटोरी में रख के। और साथ ही में हम ताज़ी फ्रेश दही डाल ले रहे हैं। तो चम्मच से चार चम्मच लगभग हमारा दही होगा, कटोरी से छोटी कटोरी से एक कटोरी है। और डालने के बाद हम ढक्कन लगा के इसको एकदम से क्रीमी सा पेस्ट बना लेंगे। और आप देख सकते हैं हमारा पेस्ट जो है बनकर तैयार हो गया है। एकदम से स्मूथली सा पेस्ट जो है हमारा बन चुका है। तो चलिए अब इसके मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके मसाले के लिए हम लेंगे एक पैन, उसमें डालेंगे हम आधी चम्मच सौंफ, साथ में हम डालेंगे आधी चम्मच जीरा और फिर इसमें हम आधी चम्मच डाल ले रहे हैं धनिया। तो सारे मसाले हम साबुत डाल रहे हैं और फिर हम पंद्रह से बीस काली मिर्च डाल ले रहे हैं। दो हम दालचीनी का छोटा टुकड़ा डाल लेंगे, चार हम सूखी मिर्ची डाल ले रहे हैं तीखी वाली और दो हम इसमें इलायची डाल ले रहे हैं और साथ में हम चार से पाँच लौंग डालेंगे। तो सारे मसाले हमने डाल लिए हैं, सारे साबुत हैं। अब हम इन्हें रोस्ट कर लेंगे। तो एक मिनट तक इन्हें हम मीडियम हाई फ्लेम पे लगातार चलाते हुए रोस्ट करेंगे। ज़्यादा इसे हमें नहीं भूनना रहता है, बस हल्का सा एक मिनट तक भूनेंगे ताकि इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगे और हमारा मसाला जो है अच्छे तरीके से भूनकर तैयार हो जाए। तो एक मिनट तक हम मसाले को अच्छे तरीके से भून लिए हैं और हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ये ज़्यादा भूनकर तैयार ना हो, बस इतना ही हमें भूनना रहता है। और फिर हम उसी पैन में दो चम्मच ऑयल डालेंगे और साथ में हम पनीर डाल के इसे भी हम फ्राई कर लेंगे पनीर को। तो पनीर को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना रहता है, बस हल्का सा फ्राई करना रहता है। तो इसे हम हाई फ्लेम पे लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई करेंगे पनीर को। ज़्यादा पनीर को अगर भून देंगे तो ये सख्त हो जाएगा और इसका सॉफ्टनेस जो है वो ख़त्म हो जाएगा, इसलिए पनीर को ज़्यादा ना भूनें, बस हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक हमें भूनना रहता है। और आप देख सकते हैं हमारा पनीर भी जो है भूनकर तैयार हो गया है अच्छे तरीके से। तो इसे भी हम एक प्लेट में निकाल के साइड में रखेंगे और साथ में उसी पैन में कुछ सब्जियां फ्राई कर लेंगे। तो एक इंच अदरक का टुकड़ों को मैं लंबे साइज़ में कट कर ली हूँ, साथ में दो हरी मिर्ची कट करके डाल देंगे लंबे साइज़ में और एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और साथ में एक बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डालेंगे। तो सारी सब्जियों को हम मोटे मोटे साइज़ में कट कर लिए हैं तो इन्हें हमें ज़्यादा नहीं भूनना रहता है, बस हल्का सा सौटी करना है और साथ में एक मीडियम साइज़ का टमाटर कट कर लिए हैं। टमाटर के बीज हटा के हम कट कर लिए हैं और इन्हें हम अच्छे तरीके से सौटी कर लेंगे। तो ध्यान रहे इसे ज़्यादा देर तक बिल्कुल ना पकाए, बस इसका कच्चापन चला जाए। और आप देख सकते हैं एकदम से हमारा सब्ज़ी जो है भुनकर तैयार हो गया है। इसका क्रंचीपन रखना है, इसलिए हमें ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है। और फिर इन सब्जियों में हम भुने हुए पनीर को डाल लेंगे और अच्छे तरीके से मिक्स करके एक मिनट तक अच्छे से चला लेंगे ताकि सब्जियों का फ्लेवर जो है पनीर के साथ आ जाए। और इन्हें हम साइड में करते हैं और इधर हमारा मसाला जो है ठंडा हो चुका है, भुना हुआ मसाला। तो अब हम एक मिक्सी जार लेंगे, उसमें सारे मसाले को डाल लेंगे। तो सारे मसाले को अच्छे तरीके से डाल लेना है और इसको हमें एकदम से दरदरा सा पीस कर तैयार करना है। एकदम से इसका मसाला जो है पाउडर मत तैयार कीजिएगा, हल्का सा दरदरा ही तैयार कीजिएगा। और आप देख सकते हैं हमारा मसाला जो है अच्छे तरीके से पीस कर तैयार हो चुका है। तो इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर ले रहे हैं। और ये देखिए एकदम दरदरा सा हम इसे पीसे हैं। अगर आप इसका पाउडर बना लेंगे तो आपका पनीर यखनी का कलर जो है अच्छा तरीके से नहीं आएगा, इसलिए इसे दरदरा ही रखना रहता है। तो चलिए इसे अब हम बना लेते हैं। तो एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हम दो चम्मच घी डालेंगे। आप चाहे तो बटर भी डाल सकते हैं। साथ में दो तेज़पत्ता डाले हैं और फिर हम इसमें अदरक लहसुन कूटा हुआ डाल लेंगे। तो पाँच से छः हम लहसुन की कलियाँ लिए थे और एक इंच अदरक को हम अच्छे तरीके से दोनों को एक साथ कूट लिए थे और फिर इसमें हम डाल लिए हैं। आप चाहे तो पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे दरदरा कूट कर ही डाल रही हूँ। और जब हमारा लहसुन अदरक अच्छे से भून जाए तो इसमें हम काजू, पनीर और दही वाला पेस्ट जो बनाए हैं उसे डाल ले रहे हैं और डालकर हम इसे एक मिनट तक अच्छे तरीके से भूनेंगे लगातार चलाते हुए। एकदम क्रीमी सा पेस्ट जो है हमारा तैयार हुआ है और आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है, एकदम वाइटनेस और एकदम क्रीमी क्रीमी रहेगा ये। और इसे एक मिनट तक हम भूनेंगे और साथ में हम भुना हुआ मसाला डाल देंगे। तो ये जो भुना हुआ मसाला है पनीर यखनी का जान है, इसे डालने से ही हमारा पनीर यखनी का टेस्ट जो है एकदम निखर कर आएगा। और साथ में हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे तो इसमें नमक ज़्यादा नहीं डालिएगा, चम्मच से हम आधी चम्मच ही डाले हैं। और फिर इसे हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे एक मिनट तक मसालों के साथ में। और लगातार मैं इसे चला रही हूँ क्योंकि ये क्रीमी है तो ये नीचे से पकड़ने का डर रहता है, तो लगातार चलाते हुए इसे पकाना रहता है। और साथ में हम दो चम्मच ताज़ी फ्रेश घर का क्रीम डाल ले रहे हैं। तो दूध का मलाई का क्रीम मैं बना के डाल रही हूँ, आप चाहे तो अमूल का क्रीम भी डाल सकते हैं। और फिर इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें हम डालेंगे पनीर और भुनी हुई सब्जियाँ। तो इस तरह से रोस्टेड पनीर और भुनी हुई सब्जियाँ डाल लेंगे और इसे एक मिनट तक अच्छे से चला के पकाएंगे। और हमारा पनीर यखनी जो है बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही जल्दी ये बनकर तैयार होता है और बहुत ही क्रीमी सा ये बनकर तैयार होता है। खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है।
घर में सभी सदस्यों को बहुत ही भाने वाला है और एक मिनट तक डालने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से पका लिए हैं और आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से हमारा पनीर यखनी जो है बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम इसे गर्मा गर्म सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे और इसे फटाफट से सर्व करेंगे। तो इसे आप पराठे, नान, कुलचा किसी भी चीज़ के साथ खाइए, बहुत ही मज़ेदार लगता है। खास करके लच्छे पराठे के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। और आप देख सकते हैं एकदम क्रीमी सा हमारा पनीर यखनी जो है बनकर तैयार हो गया है। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना नहीं भूलिएगा। और इस तरह से अपने घर में पनीर यखनी बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही कम समय में बनने वाला ये रेसिपी है और घर के सभी सदस्यों को बहुत ही भाने वाला है ये रेसिपी, बच्चों को तो खास करके। तो जाइए किचन में और फटाफट से बनाइए। तो मैं मिलूँगी आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।